एटा में किशोरी के साथ रेप के बाद Acid attack का सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां मिरहची थाना क्षेत्र में सड़क किनारे गंभीर हालत में किशोरी पड़ी हुई मिली। बताया जा रहा है कि अवागढ़ थाना क्षेत्र की रहने वाली किशोरी तीन दिन पहले घर में कहासुनी के बाद घर छोड़कर बस अड्डे पर बैठी हुई थी। इसी दौरान बाइक सवार एक युवक किशोरी को बहला फुसलाकर अपने साथ ले गया, जहां युवक ने किशोरी को शराब पिलाने के बाद उसके साथ दुष्कर्म किया और फिर पीड़िता पर तेजाब डालकर फरार हो गया।
थाना मिर्ची में सुबह साढ़े सात बजे यूपी हंड्रेड को एक सूचना आई थी, जिसमें एक लड़की अचेत अवस्था में मिली थी। उसको तत्काल लाकर हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया और उसका इलाज उलाज करवाकर और उसके बाद में उनको डॉक्टर ने अलीगढ़ रेफ़र किया है और वहाँ उनको भेजा गया है। जो लड़की है उसने ये बताया है कि उसको तीन दिन पहले वो अपने घर से बाहर गई थी, अवागढ़ की रहने वाली है, और उसके बाद में वो बता रही है कि बस स्टैंड पर कोई लड़का उसको मिला और उसने उसको शराब पिलाई और फिर उसके आगे उससे गलत काम किया और इसकी जो उसको वहाँ पर मिर्ची मिला के छोड़ा है। तो अब इसमें इमीडिएटली एफआईआर दर्ज की जा रही है और उसके आगे फिर अग्रिम विधिक कार्रवाई जो है वो भी की जा रही है।
वहीं सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने पीड़िता को बेहोशी की हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पीड़िता की हालत नाजुक होने के चलते डॉक्टरों ने उसे अलीगढ़ के लिए रेफर कर दिया है। घटना के बाद किशोरी के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। फिलहाल पुलिस ने पीड़िता के परिजनों की तहरीर पर मामला दर्ज कर लिया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए एटा से संजीव गुप्ता की रिपोर्ट।